Hello friends, welcome back to Mishika Kanishka's world. मैं हूँ Mishika और Kanishka की मम्मा और अभी आज मैं जो वीडियो बनाने जा रही हूँ, उसमें मैं एक कुमाउली डेश बनाने जा रही हूँ, उत्राखंकी, जिसे कहते हैं चड़नची और उसके लिए क्या क्या चीजे चाहिए मैं आपको बताती हूँ, वैसे तो हर किसी का अपना तरीका है उसे बनाने का, इस जिश को बनाने का, चड़नची को बनाने का, तो हम किस तरीके से बनाते हैं या मैं किस तरीके से बनाती हूँ मैं वह आपको दिखाऊंगी, इसके ल आज दिन में बनाना है एक तो बजे तो आप मॉनिंग में सेवन ओप लॉक की उसे भीगा दीजे या जितने बजे आप उठते हैं सुबह जलसी जल्द उसे भीगा दीजे ताकि वो अच्छे से भीग सके और फिर उसे हमें क्या करना होता है मैं आपको दिखाती है हमने जो लिए है काले चने वो यह इसमें है यह भीगा दिये थे मैंने आज सुबह ही भीगाए रात से नहीं भीगाए थे मैंने मॉनिंग में ही भीगाए है आज सुबह तो अभी मैं इसको करने जा रही हूं मिक्सी और उसके बाद फिर कैसे क्या बनता है मैं आपको दिखात देखे ने मेने चन्य को किमिक्स है और यह बएकिल इसी काले चन्य का सब्सक्टाया डीटिकल और stolid स्याओ कि यह जजाने केम कड़ाये और लोगे ओरो डाल को तेलगे रख स्वतम तेल्म रूम हो ग्याया है अभ इसमें दालोंगी हीम यह दाली मैंने हींग, अब मैं दालूँगी जीरा, यह हींग जीरा दाल दिया, अब मैं इसमें दालूँगी, यह जो हमने पीसा हुआ है, चने को, चने के पेश्ट को इसमें दालेंगे, अब हम इसे बहुत अच्छे से भूलेंगे, जितने अच्छे से भूलेंगे, इसका टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा, करके हो जो लोग प्यार देशन खुते हैं जो क्यार लेशन भी राल सकते हैं मसाले नहीं हम तो ऐसे ही अच्छा लगता है अब इसको बहुत देर और तक अच्छे से बुना है यह नीफ़ चाके इसका भूल कि ही इसका वैसे भी कहा जाते हैं कि बहुत हेल्दी होते हैं तो यह देखते हैं इसको भून में जब तक भूनती हूँ आपको फिर आगे की दिखाती हूँ प्रोसेस कि शीजज़ में व्याहिकि बहुत अच्छी कि अब बोग आते हैं तो देखें इसमें कडाई को बिलकुल चि पत ना चुड दिया है यह देखें अलग हूज जा रहा है यह देखें तो अब मैं इसमें दालूंगी पानी पानी में ही मैं दालूंगी हल्दी धनिया और हल्द किसी मिर्च यह तो आप अपने टेस्ट के एकॉड़िंग डालिएगा नमक धनिया थोड़ा सा और बढ़ाऊंगी मैं यह देखे अब मैं इसको मिक्स कर दूंगी इसमें यह निक्स कर दिया अब मैं आपको दिखा यह देखे यह पकरी है कडाई में जितना यह पकेगी उतना अच्छा टेस्ट आएगा इसका यह है थारंजी अब हम इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं सिम में फिर आगे देखते हैं जब यह रेडी हो जाती है अपने लगी है इसमें थोड़ा सा जैसे ही आ रहा है ना बबल्स इसका मतलब यह पक रही है इसमें मैं डालूंगी गरम मसाला यह मैंने डाल दिया करम मसाला और इसको मेक्स कर देंगे मेशिगा करनिश्का तो स्कूल गए है तो मैंने का चलो आज में एक फिदेश बना रहे हूं कि कुमाओ की हमारे तो मैं क्यों आप लोगों को भी दिखाओं मेशिगा करनिश्का आएंगे अब स्कूल से तो इसको तक खाना हमारा हो जाएगा रेडी अब हमारी चड़नजी जो है वह बिल्कुल रेडी है मैंने इसमें को उपर से घी जीरा और लालमिच से तड़का दिया है और इसमें हरा धन्या दाला है अब देखते हैं मेशिका कनिश्का आएंगे तो मैं उनको कैसी लगी व दिखाऊंगी वों दोनों का क्या कहना होता है तो तब तक के लिए बाइबाइब कनिश्का आपको कैसी लगी अच्छी लगे ओके